एक प्रांस्पोर्ट एजैंसी है टीसी आई ये उसका पूरू करमचारी है दूसरा शिवम गिरी ये टीसी आई का वर्तमान करमचारी है तथा रोहित कुमार पांडे भी टीसी आई एक्सप्रेस का करमचारी है तो इस प्रकार जो एजैंसी जिसको तैक किया गया था उन्होंने टीसी आई को प्रश्ट पत छपने के बाद से स्टोरेज तथा ट्रांस्पोर्टेशन की जिम्मेदारी दी इसके दो करमचारी तथा एक व्यक्ति जो की इनका पूर करमचारी है ये जो तीन लोग गिरफ्तार हैं उनका विरुन मैंने बताया इसके अलावा एक डॉक्टर शुवम मंडल जो की बिहार का रहने वाला है और ये हमारी हिरासत में इससे पूस्ता चलने हैं इसके अत्रिक्त दो व्यक्ति और हैं जो मास्टर माइड हैं जो अपी फरार हैं जिनका नाम क्रमसा रवी अत्री जो की जेवर गॉत्म बुद्नगर का रहने वाला है तसा दूसरा राजीम नयन विश्रा जो की प्रियागराज का रहने वाला है लेकिन भॉबाज भी आता जयता है राजीम नयन विश्रा का पूर इतिहास भी है और ये यूपिट डेट की परिक्षा में भी पकड़ा जा चुका है UPSTF के द्वारा तथा मत प्रदेश के में भी संविधा स्टाफ नर्स भरती परिए उसको बताया कि जैसे यही पेपर वेरहाउस में पहुंचेगा इसकी सूचना इस गैंग को दी जाए और यही बात अभिशेट शुक्ला ने अपने वित शिवम गिरी को भी बताया जो कि हमारे हिरासत में है दिनाग 12-2024 को शिवम ने पेपर आने की बात रभी अत्री को बताया तथा ट्रंक बॉक्स का फोटो भी बेजा रभी अत्री ने राजीम ने अभिश्या आपको यही बात बताया और उन्हें भी ट्रंक बॉक्स की फोटो बेजा दिनाग 3 परवरी से 5 परवरी के बीच रभी अत्री अभिश्यट सुकला अमदबाद के होटल दशमेज पहुँचे इसके बाद राजीम ने नाग मिश्रा भुपाल से कार के द्वारा होटल पहुँचा जहां TCI के करवचारी शिवम गिरी और रोहित पांडे आकर इसे मिले रभी अत्री ने डॉक्टर सुभम मंदल को पहुँच करके अटना से हमदाबाद फ्लाइट के द्वारा बुलाया राजीम ने नाग मिश्रा का आइपन लेकर डॉक्टर सुभम मंदल शिवम गिरी और रोहित पांडे वेर हाउस गया जहां डॉक्टर सुभम मंदल ने ट्रंक बॉप्स को पीछे से जो उसका हिंज होता है उसको खोला और उसमें से यूपी पुलिस परिक्षा के कोट नंबर दो का पेपर निकाल कर फोटो खीच लिया तथा फिर बॉप्स को बंद कर लिए सुभम मंदल बॉप्स खोलने में फिर उसको उसी तरीके से पुना उसी सिर्दी में लाने में काफी एक्सपर्ट है और चुके ये अंतर राजिये जाएंगे कहले भी इस तरह से चीज़े लीग करते रहते हैं जिससे कि कि किसी को कोई शक्स उभा ना हूँ शिवम गिरी ने साथ दो दोजार चौविस को अबजय शुपला को पुना प्रश्न आने की जानकारी दी तथा आठ परवरी को फिर बुरा गैंग उसी तरीके से अमधाबाद इकठा हुआ और पुना ये लोग वेरहाऊस गये जहां कोट नंबर एक पेपर के पोटोग्राप्स उनों ने लिये राजीव नहें मिश्रा और रववी अतरी ने उसके बास से इन पश्न पत्रों को आर्थिक लाग देतू विक्रम पहन, मोनु धाकला, विक्रम धैया, महंदर शर्मा, गौरा चौबजी, मोनु पंडिक, सदीश धनकर, नीटू, धीरजर्फ गोल्डी, आदी अन्य लोगों कोट पास्वन किया जिसमें से कुछ लोगों की गिरफ्तारी पहले ही स्टीफ के द्वारा की जा चुकी है इस तरीके से अभी तक की विवेचना जो होई है, उसके रिसाब से हम लोग अंतिम कड़ी तक कहुंचने में काम्याब हुए जहां से पर्चे जो चार पालियों के पर्चे के पेपर लिंक दिये गए, अब जो मास्टर माइंड ने जहां जहां पर्चे दिये हैं, वो विवेचना भी आगे चलेगी। लेकिन इन विवेचनाओं से यह सिद्ध होता है कि पर्चे वेर हाउस से जो मूल एजेंसी थी, इनको यह कारे दिया गया था, उसकी लापरवाही से लिख हुआ है, अब आगे इसकी यह